हेलो गाइज वेलकम बेक टू गाड़ीज वर्ल्ड मैं हूँ आपका होस्ट अभी शेख वर्मा गाइज इंडिया मार्किट में एक और इलेक्टिकल वहेकल लॉंच होने वाली है जो की है एमजी की ZS EV फेसलेट एमजी ने पहले एमजी ZS को लॉंच किया था और आप बहुत जल्द एमजी ZS EV वेरियंट लॉंच करेगी इस वीडियो में आप इस EV वेरियंट के बारे में डेटेल में जानेगे और गाइज अगर आपको इस तरह की वीडियो देखना पसंद है तो स सब्सक्राइब आर चैनल चलो चलते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं गाइज एमजी मोटर इंडिया ने हाल ही में MG ZS EV की इमेज को रिविल किया है और बहुत जल्द ही ये इलेक्ट्रिक वहिकल आपको इनियन रोट पे भी देखने को मिल जाएगी क्योंकि ये गारी 7th of March 2022 को लॉंच हो जाएगी MG ZS EV फेसलिफ्ट में बहुत कॉस्मेटिक चेंज किये गए है और तो और इसमें आपको बहुत से फीचर्स भी मिल जाएगे MG ने इसमें बिग बैटरी पैक भी इंकलूड की है गैज रिविल्ड इमेज से ऐसा लग रहा है कि MG ZS EV फेसलिफ्ट डिजाइन एलिमेंट यूरॉप मार्किट से बोरो किया है जैसे जैसे MG एक के बाद एक कार्स लॉंच कर रही है मेरे को तो लगता है MG बहुत जल्द इन्या मार्किट में अपनी स्ट्रॉंग इमेज बना लेगी MG ने गुजरात के हलॉल में MG ZS EV फेसलिफ्ट को बना रही है तो अब जो लोगों की मेंटलिटी है कि MG एक चाइनिस कार है तो अब में भी लोगों का परसेप्शन चेंज हो MG को लेकर और होना भी चाहिए हाला कि MG ZS EV फेसलिफ्ट दो ट्रिम वेरियंट में लॉंच होगी इंडिया मार्किट में जो की है इक साइट और एक्जेक्यूटिव दोनों वेरियंट में फीचर्स की भरमार होगी लेकिन अगर आपका बज़र 24 लेक के आसपस है तो यू शुड़ गो विद एक साइट वेरियंट और अगर आपका बज़र 27 लेक्स है तो आपके पास एक्जेक्यूटिव वेरियंट का ओप्शन भी है कॉस्मेटिक चेंज की बात करें तो इस एलेक्ट्रिक SUV में फ्रंट फेशिया को न्यू डिजाइन दिया गया है जो कि इसको एक नया अफ्तार देता है इसके अलावा चार्जिंग पॉर्ट की लोकेशन को स्लाइटली रिवाइज किया है और इसमें आपको LED DRLs के साथ Newly Sharp LED Headlamps भी मिलते है बंपर की बात करें तो इसमें आपको नए बंपर देखने को मिलते है लेकिस साइड और रेर प्रोफाइल में आपको कुछ खाथ चेंजिस नहीं देखने को मिलेगे 17 इंचिस के Alloy Wheels के साथ मिलेगी आपको MG ZS EV Face Lift इंटीरियर की बात करते हैं तो इंटीरियर में आपको काफी अपडेट्स देखने को मिलेगे जिसमें आपको 10.1 इंच का Infotainment System मिल जाएगा जिसके साथ आपको Android Auto, Apple CarPlay Connectivity भी मिल जाएगी और इसमें आपको MG iSmart Connected Car Technology भी मिलती है MG Ester की तरह इसमें भी आपको Adass Feature मिलता है जिसे हम Advanced Driver Assistance System भी कहते है Automatic Emergency Breaking, Blind Sport Monitoring, 360 Degree Camera, Adaptive Cruise Control और भी काफी फीचर्स इसमें आपको मिलेगे Safety की बात करें तो काफी safety फीचर्स इसमें आपको देखने को मिलते है Guys look wise काफी premium लग रही है MG ZS EV आपको कैसी लग रही है कमेंट गरके मेरे को जरूरू बताए इस बारे में MG ZS EV Face Lift की battery pack को थोड़ा बड़ा किया गया है जिससे इसकी power train और range को enhance किया गया है पिछले ZS EV में 44.5 kWh की lithium battery आती है जबकि इस Face Lift variant में 51 kWh की बड़ी lithium-n battery मिलेगी जो की per charge पे 480 km तक की range cover कर लेगी power train की बात करूँ तो पिछले variant की तरह ये भी same 143 HP का power और 353 Nm का talk generate कर सकती है इसकी charging speed की बात करें तो fast charging के थुरू आप इसको 0 to 80% और EV की comparison थोड़ा जल्दी कर सकते है ऐसे MG बोलती है अब देखते हैं कितना दम है इस बात में हाला कि MG ZS EV Facelift को इंडिया मार्केट में Tata Nexon EV हिंडे इकोना से compete करना है ये आपको 3 color option में launch होगी जो की है Copenhagen Blue, Ferris White and Current Red आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में इप लाग इप लाग बटन और दो शब्सक्राव आपको जो शब्सक्राव जाब जाए धाविडियो